Hello everyone, welcome to GK by Gurjit ma'am YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम करेंगे हरियाणा और भारत से रिलेटेड अधिनियम जो आपके अपकमिंग एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और अधिनियम से रिलेटेड ये सेकंड क्लास रहेगी। कोशिश कीजिएगा कि वीडियो को एंड तक देखें और साथ में जो एक्सप्लेनेशन की जाती है वो भी नोट कीजिए। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज़, खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण, जिसे हम क्या बोलते हैं, food safety and standard authority of India, ये कब बना था? 23 अगस्त 2006 में बनाया गया था। और किसके अंडर ये मन, किस मंत्रालय के अंडर आता है? स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अंडर आता है। जैसे आपने फ़ज़ाई का नाम सुना होगा, तो जितनी भी खाद्य वस्तुओं का बिजनेस करने वाले बिजनेसमैन होते हैं उन्हें पहले किससे लाइसेंस लेना पड़ता है? फ़ज़ाई से लाइसेंस लेना पड़ता है। और इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है? दिल्ली में। नेक्स्ट है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। ये कब बना था? 9 सितंबर 1972 को इसे बनाया गया था। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जिसे बोलते हैं, और इसके अंडर क्या होता है? वन्य जीवों के अवैध शिकार पर रोक लगाई है और खाल और मांस के व्यापार पर भी रोक लगाई गई है। और इसके अंडर क्या किया गया था? वन्य जीव, जो वन्य जीव यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई गई है और इसमें संशोधन भी हुआ है। कब हुआ है? 2002 में इसमें कुछ अमेंडमेंट किए गए हैं। एंड नेक्स्ट है प्रोजेक्ट बाघ संरक्षण अधिनियम कब बना था? 7 अप्रैल 1973 को ये बना था। और इस प्रोजेक्ट के अंदर क्या बनाए गए थे? बाघ अभयारण्य बनाए गए थे। और टोटल कितने टाइगर रिजर्व की स्थापना हो चुकी है अब तक? 50 की हो चुकी है। नेक्स्ट है जल संरक्षण अधिनियम, जल ही जीवन के अंडर ये अधिनियम बनाया गया है। 23 मार्च 1974 को राष्ट्रपति की सहमति से मिली थी और इसे लागू कब किया था? 26 मार्च 1976 को इसे लागू कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है वायु संरक्षण अधिनियम, 16 मई 1981 को इसे लागू किया गया था। लगातार औद्योगिकरण के कारण पर्यावरण में हो रहे प्रदूषण की रोकथाम के लिए ये संरक्षण अधिनियम बनाया गया। और इसे पारित कब किया गया था? 29 मार्च 1981 को इसे पारित किया गया था। तो दोनों डेट्स आ सकती हैं क्योंकि जो अधिनियम बनता है उसकी डेट अलग होती है, उसे लागू कब किया जाता है उसकी डेट अलग होती है। तो आपसे किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है जैव विविधता अधिनियम, ये जो जैव विविधता अधिनियम है ये कब लागू हुआ था? 1 जुलाई 2004 को ये लागू हुआ था। और बना कब था? ये 2002 में बना था। और अगर इसके हेड ऑफिस की बात करें कहाँ है? चेन्नई में इसका हेड ऑफिस है। नेक्स्ट है भारतीय वन अधिनियम, 21 सितंबर 1927 को बना था, यानी कि ब्रिटिश काल में बना था ये। और इसे पहली बार संशोधित कब किया गया था? 1972 में इसे संशोधित किया गया था। और इसी के अंदर भारतीय जैसे वन नीति की बात करें कब बनी थी? 1952 में भारत की पहली वन नीति बनी थी। नेक्स्ट है एस सी एस टी अत्याचार निरोधक अधिनियम ये कब पारित हुआ था? 11 सितंबर 1989 को इसे पारित किया गया था। और लागू कब हुआ था? 30 जनवरी 1990 को इसे ये लागू किया गया था। और इस अधिनियम में क्या होता है? अपराधी को दंडित किया जाता है और पीड़ितों की सुरक्षा करता है ये अधिनियम। और इसमें अगर अध्याय की बात करें कितने अध्याय हैं? 5 अध्याय हैं और इसमें 23 धाराएं आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015, और ये लागू कब हुआ था? 15 जनवरी 2016 से प्रभावी हुआ था। इसके अंडर क्या होता है? नाबालिग द्वारा किए गए अपराध की सज़ा तय की जाती है। किसके अंडर? जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के तहत। और इसे 2014 में 2014 में जो नाबालिग के अंडर कितनी एज के, मतलब बच्चे जो 18 साल से कम एज के होते हैं वो सारे किस में आते हैं? नाबालिग के अंडर आते हैं। और इसके लिए किशोर, जो किशोर न्यायालय अधिनियम वो बोला जाता है किसे? जुवेनाइल जस्टिस एक्ट को। नेक्स्ट है नागरिकता अधिनियम 1955। इसकी मतलब पीछे अगर हम बात करें 2019 में काफ़ी चर्चा में आया था। गृह मंत्री अमित शाह द्वारा इसे पेश किया गया था और ये 1955 में बना था। उसके बाद कई बार इसमें संशोधन हो चुके हैं। संशोधन जो इसमें हुआ था 10-11 दिसंबर 2019 को संशोधन हुआ था और उसके बाद ये संसद में पास हो गया था। और इसे लागू कब किया था? 10 जनवरी 2020 को इसे लागू किया गया था, जो ओ सी आई यानी कि overseas citizen of India act के तहत आता है। एंड नेक्स्ट है फेमा यानी कि फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 में ये बना था और इसमें अगर हिंदी में बात करें विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम। नेक्स्ट है हिंदू विवाह एक्ट। हिंदू विवाह एक्ट ये कब लागू हुआ था? 18 मई 1955 को लागू हुआ था और टाइम टू टाइम इसमें काफ़ी अमेंडमेंट किए जा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेगुलेटिंग एक्ट 1773। रेगुलेटिंग एक्ट जो बनाया गया था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का बनाया गया पहला महत्वपूर्ण संसदीय कानून था ये। जैसे कि अगर हम बात करें प्लासी के युद्ध और बक्सर के युद्ध के बाद बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली लागू हो गई थी और इसके तहत जो कंपनी के अधिकारी थे उन्होंने बंगाल और आसपास के क्षेत्र में काफ़ी लूटमार की थी। ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारियों को कंट्रोल करने के लिए ब्रिटिश संसद द्वारा ये कानून पारित पास किया गया था कब? 1773 में। नेक्स्ट है चार्टर एक्ट 1793। 1793 में ये बना था और लागू हुआ था और किसके समय में? लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में। जैसे रेगुलेटिंग एक्ट 1773 और पिट्स इंडिया एक्ट 1786 की कमियों को दूर करने के लिए एक्ट पास किया गया था, किसके द्वारा? ब्रिटिश संसद द्वारा। एंड नेक्स्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब लागू हुआ था? 2 अगस्त अठारह सौ अट्ठावन को इसे लागू किया गया था, यानी कि इसे क्या बोला जाता है? भारत सरकार अधिनियम। और इसके अंडर क्या हुआ था, जैसे उस टाइम में अठारह सौ सत्तावन में भारत का पहला स्वतंत्रता आंदोलन हुआ था और भारत का शासन ब्रिटेन की महारानी के हाथ में चला गया था। और जो गवर्नर जनरल का पद है उसकी जगह किसका पद कर दिया था? वायसराय का पद कर दिया था। और लॉर्ड कैनिंग भारत के पहले वायसराय थे और इसी एक्ट के तहत मुगल शासक का जो पद था वो भी ख़त्म कर दिया था। नेक्स्ट है ड्रग प्राइस कंट्रोल एक्ट 2013 में ये बना था और जिसे डीपीसीओ के नाम से जाना जाता है। देश भर में सस्ती कीमत पर बुनियादी हेल्थ फैसिलिटीज़ और जो मेडिसिन है वो प्रोवाइड करवाना इसका, इसका लक्ष्य है। और जैसे कंपनियां होती हैं जो मतलब कि दवाई बनाने वाली यानी कि मेडिसिन बनाने वाली कंपनीज़ को क्या बताया गया है कि लागत के अकॉर्डिंग ही वो अपना प्राइस जो है वो निर्धारित करें। नेक्स्ट है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले तो जान लें कि ये बना था कब बना था, 1986 में बना था और 2019 में इसमें संशोधन किया गया था, इसलिए यहाँ पर क्या आता है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 यहाँ पर आता है। और इसे लागू कब किया था, 20 जुलाई 2020 को इसे लागू किया गया था। और इसके अंडर क्या आता है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंदर जो कंज्यूमर्स है उनके अधिकारों की रक्षा करना इसका टारगेट रहता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो रहेगा चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट यानी कि बाल विवाह प्रतिबंधित एक्ट उन्नीस सौ उनतीस में पहली बार ये बना था, 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को ये पारित हुआ था और लागू कर दिया गया था। इसके अंडर क्या कुछ आता है, अगर हम उन्नीस सौ उनतीस की बात करते हैं, चौदह से अठारह वर्ष तक यानी कि चौदह वर्ष जो विवाह के लिए लड़की की एज रखी थी, अठारह वर्ष किसकी रखी थी, लड़के की, उसे शारदा एक्ट के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन उसके बाद इसमें काफ़ी कुछ चेंजेस हुए। बाल विवाह निषेध एक्ट भारत सरकार द्वारा बनाया गया था 2006 में और 1 नवंबर 2007 को इसे लागू कर दिया गया था। एंड नेक्स्ट है राइट टू एजुकेशन एक्ट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके अपकमिंग एग्ज़ाम के लिए। राइट टू एजुकेशन एक्ट जो है ये कब बना था, 2009 में इसे बनाया गया था, किसे, राइट टू एजुकेशन एक्ट को। और यानी कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम जिसमें 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देना महत्वपूर्ण है। और 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था जिसमें आर्टिकल 21 में क जोड़ा गया था और इसे 1 अप्रैल 2010 को लागू कर दिया गया था। नेक्स्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ये भी एग्जाम में काफ़ी बार देखा जा चुका है क्वेश्चन। सबसे पहले तो जान लें कि वर्तमान जो भारतीय संविधान है उसमें जो सबसे ज़्यादा मतलब धाराएं ली गई हैं या अधिनियम लिए गए हैं वो किससे लिए लिए गए हैं? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से। अगस्त 1935 में इसे लागू किया था। इसके अंडर क्या कुछ दिया था? केंद्र और राज्य के बीच शक्तियाँ विभाजित कर दी थी और राज्यों में स्वशासन का अधिकार दे दिया गया था। नेक्स्ट है द डावरी प्रोहिबिशन एक्ट, यानी कि दहेज उन्मूलन एक्ट, जिसे हम इसके नाम से भी हमें जाना जाता है। तो ये कब बना था? 1965 में बना था। टाइम टू टाइम इसमें चेंजेस हुए हैं। सबसे पहले 1984 में इसमें चेंज हुआ था, देन 1986 में इसमें चेंज हुआ। और इसके अंडर क्या आता है? आईपीसी की धारा 304 बी में दिया गया है कि दहेज मांगने वाले को कम से कम सात वर्ष की सज़ा दी जाती है। नेक्स्ट है the protection of women from domestic violence act 2005। 2005 में बना था ये घरेलू हिंसा जे से पीड़ित जो महिलाएं हैं उनके लिए। 2005 में ये बना था और 26 अक्टूबर 2006 को इसके लागू कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है द मुस्लिम वुमेन एक्ट 2019, इसके अंडर क्या दिया गया है? 2019 में ये बना था। तीन तलाक को अपराध घोषित कर दिया था, यानी कि अवैध घोषित कर दिया था। नेक्स्ट है हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005। जो हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट है 2005 में ये बना था और इसे लागू कर दिया गया था। इसके अंडर क्या होता है? भारत की सभी हिंदू महिलाओं को, चाहे वो मैरिड है चाहे वो अनमैरिड है, पिता की संपत्ति पर बेटे की तरह अधिकार देता है ये एक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है the protection of children from sexual offence act 2012। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्ट रहेगा, जिसे हम किसके नाम से जाने जा, जानते हैं? पोस्को के नाम से जाने जाते हैं। यानी कि इसके इसके अंडर क्या कुछ किया गया है? विशेष न्यायालय की स्थापना की गई है। अगर जो बच्चे हैं वो सेक्सुअल असोल्ट होते हैं किसी के भी द्वारा, तो पोस्को एक्ट के तहत उन अपराधियों को सख्त से सख्त सज़ा दी जाती है। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे नई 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 वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। Thank you, thanks for watching.